अपनी विचार शक्ति को स्वस्थ और सुचारू रखने के लिए एक पजल लॉचिकली प्राती दिन सॉल्व करें दस मिनिट का समय दे मैं एम पटेल आपका स्वागत करता हूँ आज के सेशन में तो चलिए देखते हैं आज की पजल आज की पजल में आपको दिये गए है 9 continuous numbers उन 9 continuous numbers को 9 boxes में बठाला है और 9 boxes में इस तरह से बठाला है कि यदि किसी row के 3 number को आप जोड़े किसी column के 3 number को आप जोड़े और किसी diagonal के 3 number को आप जोड़े तो आपको total मिलना चाहिए 0 शुनिये याद रखने जाली बात यह है कि सारे digit का उपयोग करना है किसी भी digit को छोड़ना नहीं है और किसी भी digit का एक से ज़्यादा बात उपयोग करना नहीं है देखते हैं logical solution हमने तीन डिसीट लेने है और सम लाना है 0 इसका अर्थ है हमें numbers minus sign वाले लेने पढ़ेंगे plus sign वाले लेने पढ़ेंगे negative numbers लेने पढ़ेंगे positive numbers लेने पढ़ेंगे center में रखते हैं 0 negative side में numbers लेते हैं minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 positive side में numbers लेते हैं प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, 9 continuous numbers हो गए, अब हमने इन में से किसी तीन numbers को लेना है और sum लाना है 0, यदि हम इन 9 continuous numbers, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, and 4, इनको जोड़े तो sum मिलेगा 0, अब हमें इन 9 numbers में से 3 numbers इस तरह से लेने हैं कि उनका जोड़ हो 0, प्लस 4 के साथ हम रखेंगे minus 4 और 0, minus 3 के साथ हम रखेंगे plus 4 और minus 1, and plus 2 के साथ हम रखेंगे minus 2, and 0, arrangement आप देख रहे हैं, सभी रोज के 3 numbers के total है 0, उसी तरह से 3 columns और दोनों डाइगनल्स के total भी है 0, यह एक logical solution है, इसी तरह से 501 पसल की इस यात्रा में हम अपनी तार्किक विचार सक्ती को मजबूत करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, अगली पसल में फिर से मुलाखात होगी, थैंक यू, धन्यूराद,